महँगाई के इस दौर में युवा वर्ग नौकरी की तलाश में इधर उधर घूमता रहता है। सरकारी नौकरी मिले या ना मिले, प्राइवेट नौकरी की तरफ दौड़ता है, मगर प्राइवेट नौकरी में पैसा बहुत कम मिलता है। राजस्थान का एक आदमी आसाम में जाकर के नौकरी करता है प्राइवेट, और रुपए मिलते हैं बारह हजार रुपये पर मंथ। दोस्तों, क्या होगा बारह हजार रुपये पर मंथ में? दस हजार रुपये वो खा लेता है, वहीं पर रहने सहने के लग जाते हैं, मकान किराए के लग जाते हैं, खाने खर्चे के लग जाते हैं, दो हजार रुपये बचते हैं। दो हजार रुपये का मतलब साल के चौबीस हजार रुपये। क्या खाएँगे उसके बच्चे? कैसे चलेगा उसका घर? क्या होगा उन बूढ़े माँ बाप का? कभी विचार किया है आपने? नहीं किया। आइए आज मैं इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे बिजनेस बताना चाहता हूं जो गांव में करके आप पंद्रह से बीस हजार रुपए महीना कमा सकते हैं। आप कहेंगे पंद्रह से बीस हजार रुपए महीना तो हमें आसाम में ही मिल रहा था। आसाम आसाम है दोस्तों, घर से इतनी दूर जाना, वापिस आने के लिए तरसते रहोगे। जाना तो शुरू कर देंगे आप, मगर वापिस आने के लिए, क्योंकि जब जेब में पैसा नहीं होगा। मेरे में बीती हुई बात बताता हूँ। पहली नौकरी करने गया था कलकत्ता, और सौ रुपये महीना, सन 1970 की बात कर रहा हूं मैं, सौ रुपये महीना लग, मिलता था मुझे शुरुआत में, जिसमें साठ रुपये खाने खर्चे के लग जाते थे। रहना किसी परिवार के रिश्तेदार के यहाँ था। बताइए कैसी बीती होगी मेरे में। अट्ठारह महीने से घर आया था। यही स्थितियां आपकी होंगी, इसलिए मैं कहूंगा गांव में कोई बिजनेस कर लीजिए। अब आप कहेंगे कोई ऐसा business idea दीजिए दादाजी जो गांव में चल सकता हो। जरूर बताऊंगा, इसी वीडियो में बताना जा रहा हूं गांव में कौन कौन से बिजनेस अच्छे चलेंगे, गांव में महिलाओं के लिए कौन सा बिजनेस अच्छा रहेगा। कुछ महिलाएं, माताएं बहनें गांव में अच्छी पढ़ी लिखी हैं, घर वाले पैसा भी लगा सकते हैं, मगर आइडिया देने वाला कोई नहीं है। आइए आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि गांव में आपको क्या बिजनेस करना चाहिए, गांव में बिजनेस करने का तरीका क्या है, और गांव में चलने वाले वो कौन-कौन से बिजनेस हैं जो माताएं बहनें भी कर सकती हैं, पुरुष सदस्य भी कर सकते हैं, और घर का परिवार का हर सदस्य कर सकता है। दोस्तों, साड़ी साड़ी का बिजनेस। हर घर में साड़ियां पहनी जाती हैं, चाहे वो बंगाल हो, बिहार हो, राजस्थान हो, एमपी हो, गुजरात हो या साउथ में कहीं तमिलनाडु हो, किसी भी स्टेट में चले जाइए आप, सब जगह साड़ी चलती है। माताएं बहनों को परिवार में घर में पहनने के लिए साड़ियां चाहिए, किचन की साड़ियां अलग चाहिए किचन में काम करते वक्त, और विवाह शादी में साड़ियां कुछ अलग चाहिए। हर व्रत और त्योहार के दिन अलग अलग साड़ियों पहनने का कैरेज है। ऐसी स्थिति में साड़ी का बिजनेस आराम से चलेगा। एक एक माताओं बहनों के लिए पचासों नहीं सैकड़ों साड़ियां होती हैं। कभी आपने उनकी अलमारी खोल के देखी हो तो आपको पता चल जाएगा। ऐसी स्थिति में साड़ी का बिजनेस आराम से चल सकता है। आप किसी होलसेल डीलर डीलर से या मैन्युफैक्चरर से डायरेक्ट ला सकते हो तो जरूर लाइए, नहीं तो किसी बड़े शहर में एक बार जाकर के आइए। वो ऑनलाइन भी भेजते हैं, ऑफलाइन भी बिजनेस करते हैं। मैं ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों के बारे में आपको बता रहा हूं। ऑनलाइन मंगाने से पहले मैं आपको एक बात जरूर कहूंगा कि ऑनलाइन की बजाय आप पहले उनके यहाँ जाकर के देखिए वो कौन सी डिजाइन की साड़ियाँ आपको पसंद आती हैं, आपके यहाँ कौन से, हर स्टेट में अलग अलग डिजाइन, अलग अलग कलर और अलग अलग वैरायटी की साड़ियाँ चलती हैं। तो ऐसी स्थिति में आपको जाकर के खुद परचेज करके लानी है। करना क्या है, बिजनेस करने का तरीका क्या है? इसका तरीका यह है कि पहली बार आप 20 से पच्चीस हजार रुपए का या पचास हजार रुपए का सामान ही खरीद करके लाएं। वो अलग अलग साड़ियां लाएं, अलग अलग कलर की लाइएगा, एक एक कलर नहीं, एक ही। जैसे मान लीजिए आपने ढाई सौ रुपए की कोई साड़ी खरीदी, उसके अलग अलग कलर, जो कलर आपके गांव में चलते हों, जो कलर आपके यहाँ माताएं बहनें पहनती हैं, उन्हीं कलर का लाइए। वहां जो सेल्समैन होते हैं वो सभी को देते हैं, उन्हें ये पता नहीं है कि आसाम में कौन सी साड़ी का कलर कैसा चलता है और राजस्थान में कैसा चलता है। वो उनको बेचना है माल, वो बेचने के लिए प्रयत्न करना उनकी जिम्मेदारी है, मगर आपको ला करके बेचना है तो आप अपने हिसाब से खरीद के लाइए। ये चुनाव आपको करना है। आपके यहाँ पाँच सौ रुपये की साड़ी, वहां की खरीदी हुई पाँच सौ की साड़ी क्या आपके यहाँ छह सौ रुपये में, साढ़े छह सौ में बिक सकती है? यदि हाँ तो ही लानी चाहिए आपको। यदि आपके गांव में ढाई सौ तीन सौ रुपये की साड़ियां बिकती हैं तो आपको वैसी खरीद के लानी चाहिए। आप कहीं महंगी साड़ियां ला करके दुकान में रख लेंगे तो गांव में पहली बार नहीं बिकेगी। ये तरीका है काम करने का। दूसरा तरीका है कि उधार नहीं दीजिएगा।
यदि आप उधार देना शुरू कर देंगे तो एक बार ग्राहक आपके पास आएंगे, आपकी दुकान खूब चलेगी, आप राजी हो जाएंगे। आज दस हजार का गल्ला आ गया, आज बीस हजार का गल्ला आ गया। अरे गल्ला कहाँ आया, आपने तो नाम लिखा है। नाम लिखा हुआ पैसा कब आएगा कब नहीं आएगा, आपकी दुकान में से तो सामान चला गया, परसों आपको सामान और लाना है, कहां से लाओगे? यदि इस तरह की गलतियां आप करेंगे तो बिजनेस नहीं चलेगा। दोस्तों, इसके साथ साथ आप सलवार सूट का बिजनेस कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप बच्चों के किड वियर्स का बिजनेस कर सकते हैं। छोटे बच्चों के जो कपड़े होते हैं वो कर सकते हैं। गर्मियों के कपड़े अलग होते हैं, सर्दियों के अलग होते हैं, वूलन कपड़े अलग होते हैं, वो भी आप ला सकते हैं। ये बिजनेस बहुत ही फैंटास्टिक बिजनेस है। आजकल इसमें माताएं बहनें बहुत ज्यादा मेहनत करती हैं और उनका बिजनेस चलता भी है, क्योंकि साड़ी का बिजनेस, सलवार सूट का बिजनेस या किड्स का, किड्स वियर का बिजनेस ज्यादातर खरीदने वाले ग्राहक महिलाएं होती हैं। जब महिलाएं किसी महिला पुरुष, महिला सदस्य को दुकान के अंदर देखती हैं तो इजीली वो दुकान के पास आती हैं और खरीदना शुरू कर देती हैं। हाँ, ये बात जरूर है कि महिलाएं मोल भाव में काफी मेहनत करवाती हैं आपसे, डिजाइन, वैरायटी, क्वालिटी देखने में भी वो माहिर होती हैं, इसलिए आपसे मेहनत थोड़ी ज्यादा करवाती हैं। मगर धीरे धीरे जब उनको आप पे विश्वास हो जाएगा, आपको कस्टमर पे विश्वास हो जाएगा, तो वो पहली बार में, दूसरी बार में दिखाते, दिखाने के बाद में वो अपने आप खरीदने शुरू कर देंगे। वीडियो पसंद आता है लाइक, शेयर और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।